सभी को मेरा सादर प्रणाम और बहुत बहुत स्वागत करती हूं आपका हमारे official YouTube channel Om Proptech private limited पर। मैं सोनिया चौधरी। तो साथियों, जो भी नई खबर अपडेट निकलकर आती है यमुना प्राधिकरण से निकलकर, मैं जल्दी से जल्दी कोशिश करती हूं कि आप तक वो सारी जानकारी पहुंचा पाऊं और समय रहते ही सारी जानकारी आपको मिले। बहुत बड़ी खबर है, लोगों को इंतजार था, हर दिन हमारी वीडियोस में नीचे कमेंट भी आते थे कि मैम प्लीज बताइए फिल्म सिटी का क्या अपडेट है। तो आज की बहुत बड़ी खबर ये है कि फिल्म सिटी से जुड़ी हम आपको वीडियो लेकर आए हैं आपके लिए। और वहीं साथियों, नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो एशिया का सबसे बड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनने जा रहा है जेवर में, उससे जुड़ी भी बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि 2024 आने में है, एयरपोर्ट की शुरुआत होने में है, तो हर एक को इंतजार है कि कितना और क्या काम आगे अब पहुंचा है। तो एयरपोर्ट और जो फिल्म सिटी है, दोनों ही बेहद अहम प्रोजेक्ट हैं वो यमुना प्राधिकरण के, और उन्हीं से जुड़ी आज की ये बहुत बड़ी खबर होने वाली है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर करें। चैनल अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, लाइक नहीं किया है, तो प्लीज चैनल को लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा इंफॉर्मेशन लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करें। तो देख लेते हैं एक बार स्क्रीन पर कि क्या है बड़ी खबर। नोएडा एयरपोर्ट अपडेट है साथियों। सबसे पहले चौदह दिनों में पूरा होगा एयर ट्रैफिक कंट्रोल टावर। युद्ध स्तर पर रनवे का काम अब चल रहा है। जी हाँ, जितना कम समय रह गया है उतना तेजी से अब काम हो रहा है, क्योंकि समय रहते ही सारी चीजों को कवर करना है, सारी चीजों को कंस्ट्रक्ट करना है और जल्दी से जल्दी एयरपोर्ट की शुरुआत करनी है। वहीं दूसरी बहुत बड़ी खबर, सेक्टर 21 में अंतर्राष्ट्रीय फिल्म सिटी के निर्माण का रास्ता साफ। दो बार टेंडर जारी हुआ लेकिन कोई भी बिड निकलकर सामने नहीं आई। तीसरी बार ये चीजें हो रही हैं और अब इसका निर्माण जो है, उसका जो रास्ता है वो भी पूरी की तरह साफ हो चुका है और हर किसी को इसी का इंतजार था। बहुत सारे लोग नेगेटिव सोचने लगते हैं कि इतनी बार इतनी सारी चीजें हो गई हैं, रोज अपडेट आती हैं, लेकिन फिल्म सिटी का कुछ नहीं हो पा रहा है। तो ये फिल्म सिटी से जुड़ी बहुत बड़ी खबर है और उन लोगों के लिए ये बहुत बड़ी खुशखबरी है जिन लोगों ने वहां पर अपना प्लॉट ले रखे हैं, अपना इन्वेस्ट कर रखा है, या इन फ्यूचर वो जो भी अपना माइंड मेकअप करके बैठे हैं कि हमें इस तरीके से यहाँ पर चीज़ों को बनाना है, अपना इन्वेस्टमेंट हमें करना है। तो सबसे पहले बात करेंगे कि एयरपोर्ट की। एयरपोर्ट की जो अपडेट है वो यही कि नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट का अगले चौदह दिनों में जो टावर है उसका काम पूरी तरीके से हो जाएगा। तो एक बार देख लेते हैं, टावर का काम अगले दो हफ्ते में पूरा हो जाएगा। इसके अलावा टर्मिनल बिल्डिंग में अगले तीन महीने में इंटीरियर का काम शुरू होगा। जेवर में तेरह सौ चौंतीस हेक्टेयर में एयरपोर्ट का निर्माण कार्य अभी चल रहा है।
एक रनवे के साथ यह एयरपोर्ट अगले साल शुरू हो जाएगा। उम्मीद जताई जा रही है कि दिसंबर 2023 के अंत तक एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया को सौंप दिया जाएगा। इसके बाद ट्रायल रन शुरू होने की उम्मीद है। ये बताते हुए हमें बेहद खुशी होती है कि हमारे गौतम बुद्ध नगर में जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट की शुरुआत होने वाली है और जल्दी से जल्दी यहाँ पर एक रनवे के साथ ये एयरपोर्ट शुरू होने जा रहा है। तो अगले दो हफ्तों में बहुत सारी चीजें बनकर तैयार होंगी और 2023 दिसंबर तक मोस्टली काम एयरपोर्ट का हो जाएगा, क्योंकि 2024 में मार्च में इसकी शुरुआत होनी है एक रनवे के साथ। वहीं हमने दूसरी खबर का जिक्र किया फिल्म सिटी। जी हाँ, जो यमुना प्राधिकरण के सेक्टर 21 में फिल्म सिटी पे पोज्ड थी, उसका जो रास्ता है वो साफ हो चुका है। उसका जो निर्माण था, जो बाधाएं आ रही थी, वो सारी की सारी दूर हो चुकी है। बीस हजार करोड़ की लागत से एक हजार एकड़ में बनेगी फिल्म सिटी। यमुना प्राधिकरण के सेक्टर 21 में अंतर्राष्ट्रीय फिल्म सिटी के निर्माण का रास्ता पूरी तरीके से साफ हो चुका है। Cabinet by circulation film city के निर्माण के लिए बिड डॉक्यूमेंट और ड्राफ्ट कंसेशन एग्रीमेंट को मंजूरी मिल गई है। बैठक बहुत समय पहले होने वाली थी, लेकिन किसी बाधाओं की वजह से, किन्हीं परेशानियों की वजह से बैठक नहीं हो पाई थी, तो मंजूरी नहीं मिल पा रही थी। लेकिन अब बीते शुक्रवार को बैठक हो गई, सारी चीजें कंप्लीट हो गई और जो रास्ता था वो भी साफ हो चुका है और मंजूरी भी अब फिल्म सिटी को मिल चुकी है। तो किस किस तरीके से यहाँ पर चीजें होंगी वो भी हम बता देते हैं आपको। गौतम बुद्ध नगर के ईडा क्षेत्र में सेक्टर 21 में अंतर्राष्ट्रीय फिल्म सिटी का निर्माण का अनुमोदन कैबिनेट ने अब कर दिया है। शुक्रवार को cabinet by circulation film city के निर्माण के लिए बिड डॉक्यूमेंट और ड्राफ्ट कंसेशन एग्रीमेंट को मंजूरी दे दी गई है। यमुना प्राधिकरण के विकासकर्ता के चयन के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बिड जारी करेगा। फिल्म सिटी का निर्माण पीपी पीपीपी मॉडल पर होगा, ये हमने पहले भी आपको बताया है। फिल्म सिटी जिसमें लगभग बीस हजार करोड़ रुपए का निवेश होगा। प्रोजेक्ट का पहला चरण अगले वर्ष पूरा हो जाएगा। तीन फेसेस में फिल्म सिटी बनाई जा रही है। जो पहला चरण है वो अगले साल तक पूरा हो जाएगा। फिल्म सिटी Yamuna Expressway के पास एक हजार एकड़ में प्रस्तावित है। डीपीआर तैयार करने की जिम्मेदारी एक कंपनी को सौंपी जा चुकी है। इसमें film school production facility, theme park, hotel, film, TV, OTT निर्माण से जुड़ी सभी सेक्टर होंगे। सारा ही चीजों को डिवाइडेशन के साथ कि किस पार्ट में क्या बनाना है, किस जगह में किस चीज का निर्माण करना है, वो सारी चीजें डिसाइड होंगी। तो ये बड़ी खबर है साथियों, सेक्टर 21 में बनने जा रही फिल्म सिटी को लेकर। पहले भी दो बार टेंडर जारी हुआ, लेकिन अच्छा रिजल्ट नहीं साबित हुआ, सफलता नहीं रही उसमें, लेकिन अब की बार चीजें एक सकारात्मक होती हुई हमें नजर आ रही हैं। तो ये प्रोजेक्ट भी जल्दी से जल्दी हमें देखने को तो मिलेगा, क्योंकि जिस तरीके से हमें नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट का इंतजार था और बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर भी हुई, थोड़ा समय ज़रूर लगा लेकिन सारी चीज़ें हमें दिखा दिखती हुई अब नज़र आ रही हैं। ऐसे ही अब जो इंतज़ार है लोगों को वो फिल्म सिटी का, और फिल्म सिटी भी ऐसे ही जल्दी से हमें यहाँ पे अगले वर्ष तक चीज़ें दिखाई देने लगेंगी धरातल पर। बाकी साथियों, खबर तो नई नई आ ही रही है, बाकी 18 अक्टूबर भी आने में है, जो ड्रॉ है वो भी ओपन होगा और लोग अपनी किस्मत आजमाएंगे। लेकिन जो यहाँ पर अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं या वो जो भी इच्छुक हैं यमुना प्राधिकरण में, वो कृपया कर ड्रॉ का वेट ना करें। अगर प्रॉपर्टी में निवेश करना है तो सही समय पर जाकर प्रॉपर्टी खरीदें, परचेज करें, ताकि आप भी उस चीज़ का फ़ायदा उठा पाएँ। बाकी कोई क्वेश्चन, आपकी कोई क्वेरी है रिगार्डिंग सेक्टर्स की या पॉकेट्स की, कोशिश हम लगातार कर रहे हैं कि अब पॉकेट्स का भी डेवलपमेंट आपको दिखाएं और किस तरीके से लोगों ने वहां पर रहना शुरू किया है वो भी हम आपको ऑन ग्राउंड रिपोर्ट अब दिखा रहे हैं अपनी वीडियो के माध्यम से। बाकी कोशिश करते हैं जो कमेंट्स में है, कुछ पॉकेट्स रह गई हैं उनको भी हम जल्द से कवर कर कर आप तक सारी जानकारी पहुंचाएंगे। कोई भी क्वेरी है, कोई भी क्वेश्चन है, स्क्रीन पर हमेशा नंबर हमारे मेंशन होते हैं, nine eight double zero five double zero seven double zero eight five one zero eight zero one eight zero one. तो जितना भी कोशिश होती है, जितना भी प्रयास हम कर पाते हैं उसके माध्यम से आपको जानकारी पहुंचाते हैं। बाकी फिर भी कोई गलती हमसे हो जाती है तो आप हमें कमेंट के द्वारा बता सकते हैं और हमारी गलती सुधारने में हमारी मदद कर सकते हैं। फिर मिलूंगी नई खबर के साथ, नई अपडेट के साथ। अब लेती हूँ विदा और आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत बहुत आभार।